अलो फ्रेंड्स आज फिर से मैं आप लोगों के लिए साउथ की एक डिस लाई हूँ जिसके बिना पॉंगल सेलिब्रेट किया ही नहीं जाता दिखने में तो खिर जैसी है पर ये खिर बिल्कुल भी नहीं है नहीं कोई स्वीट डिस है ये डिस का नाम तो पाल पॉंगल है प अच्छे लिए सीखते हैं यूनिक डिसको तमल लाणू स्टाइल पाल पॉंगल पॉंगल तो मिट्टी के बढ़ते ने बना जाता है पर में यहां पे दूलिट का कोकले रही हूं को मैं ले रही हूं आदा कप पॉंगल का चावल इसके बार मैं लूँगी वान फॉर्थ जिसको मैं रोश्ट नहीं किया है इसको मैं चुछ करने वाली हूं 10-15 मिनट इसको अच्छे से दू लेना है और 10-15 मिनट सोख कर लेना है अगर आप 3 लिटर का कुक कर ले रहे हैं तो आप इससे डारेक्ट भी बना सकते हैं थोड़ा ज्यादा दूर डाली यह और इसको ड दालने के बाद मैं इसको थोड़ा सा एक बार मिक्स कर दूंगी ताकि डाल चाबल नीचे चिपके ना इसके बाद मैं इसका धकन बंद करके इसको चार सीटी आने तक हाई फ्लेम में पकाऊंगी अगर आपने तीन लीटर कुकर लिया है तो आप डायरेक्ट इसको 6-7 सीटी हाई फ्लेम में देखिए मैंने कुकर बंद कर दिया है और इसको में हाई फ्लेम में चार सीटी आने तक पकाने वाली हूँ पॉंगल लाक्चिले मिट्टि के पॉट में बना जाता है जो गन्ने के पेड़ के चारो और एक बीच पॉट होता है ना उसी में जो उबल के बाह लाट करें और कुकर को बंद कर दीजिए कुकर अपने अब थंडा हो गया है अब में इसकोन फुशी खोल रही हूँ देखिए इसको मैं चीस करें बहुत अच्छी तरह से पग गया है क्योंकि हम लोगों नहीं इसको फ्लेट स्पून के हर्ब से मैस्वर लेना है क्योंकि इसका texture भी messy होता है इसलिए हम लोगों को इसको צी तरह से मैस करना बहुत Надबर है और उसको अजाना करने में ठंडा हो जाएगा तो इसको मैस करने में आसान नहीं होगा और कुकर छोटा है इसलिए मैं Planning to讲 atd nostra मैं चोड़ा सा कड़ाई ले रही हूँ आप चाहे तो तटकापान पैन भी ले सकते हैं अब कड़ाई गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे 2-3 बड़े चमच घी नॉर्थ में टेंपरेचर काफी कम है इसलिए गी पुरा जम गया है पर पर साउथ में अस्पेसल तमिलाडो में क्यूंकि यसी का तो टेस्ट आता है सिप डाल चावल को मुझें तो पूर्ण को डालाऌ चावल के मिक्सर कि अब मैं यहां पर डालने वाली हूँ एक कब दूद्ध जो में धालने वाले हूं कि आप इक साथ सारा डूद डाल देंगे तो यहां पर गुठला बन जाएंगे और गुट्लिया दोडना आसान नहीं होगा, इसको अच्छे से बैचिस में डाले और इसको मिक्स करते जाएं, अगर आप ती लिटर का कुकर ले रहे हैं, तो देट कप दूद के जगा आप दो या धाई कप दूद ले सकते हैं, अब मिक्सर इस तरह का मोटा नहीं होगा, थ मिक्सर में मिल्क पाउडर या फिर पाल गोवा यानि की खोया डाल सकते हैं, जिसमें पाल पॉंगल का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, इस पूरे मिक्सर को दूद से बनाया जाता है, यह साउथ में, मिट्टी के बरतन में काट के चुले से स्लो कूक होता है, जिससे इसका बहुत ही बढ़ जाता है, एक तू मिट्टी का बढ़तन और जो काट का चुला का फ्लेवर होता है, इसमें आड़ हो जाता है, इससे डिस का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही यूनिक होता है, जिसका टेस्ट अब जिन्दी की भरनी भूल पाएंगे, बिल बटन है, उसको भी प्रेस कर देजिए, तब ही आपको मेरे रेसिबी दिखेंगी, देखिए ये पूरी तरह से डेडी हो गया है, ये पूरी तरह से मैस हो गया है, और इसमें लाम्स भी नहीं है, तो अभी आप इसको सर्फ कर सकते हैं, तो इस मकर संकरान्ती बनाईए ये पाल पॉंगल और लोगों कुछ डिफरेंट डिस सर्फ करिये, तो आपका एक्स्पिरियंस कैसा रहा, पाल पॉंगल बनाके मेरे साथ जरूर स्यार करिये, तब तक देखते रहे हैं, सिबानिस डाइरी, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाबाई, टेक के लिए करो active 2019, विर्या, तपके लिएी जानिस, हुआ करो इपकी कैंत।